अगली खबर में बात करते हैं दमोगी जहां के एक पिता ने कुलहाडी से अपने ही बेटे का हाथ काट दिया इसके बाद कटा हाथ और कुलहाडी लेकर थाने पहुच गया ये सीन देखकर पुलिस हैरान रह गई फिलहाल पुलिस ने आरोपी पिता को हिराशत में ले लिया है मामला दमोग के जेरट चौकी छेतर के बोवई गाउं का है गुरुवार साम करीब 4 बजे मोती काँछी उम्र 52 वर्स ने बेटे संतोस उम्र 30 वर्स से बाइक की चावी मांगी बेटे ने चावी देने से मना कर दिया इससे पिता नाराज हो गया उन्होंने अपने भाई राम किसन के साथ मिलकर बेटे को बेरहमी से पिटना शुरू कर दिया बेटा पिता से बहस करने लगा इस पर पिता और जादा आग बबूला हो गए उसने पास पड़ी कुलहाडी उठाई और बेटे पर हमला कर दिया कुलहाडी बेटे के बाएं हाथ पर लगी जिससे हाथ कट कर जमीन पर गिर गया हाथ कटते ही बेटा भी जमीन पर गिरा और तडपने लगा हाथ कटने के बाद बेटा जमीन पर गिर कर तडप रहा था पिता ने कटे हाथ को उठाया और कुलहाडी कंदे पर रखकर पैदल ही घर से निकल गया वैसे इधे पुलिस चौकी पहुँचा और सरेंडर कर दिया कटा हाथ देकर पुलिस वाले भी चौक गये उन्होंने आरोपी पिता को हिराशत में ले लिया इधर घायल की पतनी यसोदा पुलिस की गाड़ी से उसे लेकर पथरिया अस्पताल पहुची जहां प्रात्मी कुपचार के बाद हालत को देखते हुए उसे जिला अस्पताल रिफर कर दिया गया डॉक्टर ससिकान पटेल ने कहा यदि समय पर हाथ की सरजरी हो जाती है तो युवक का हाथ जुड़ सकता है लेकिन देर होने पर उसका हाथ नहीं जुड़ पाएगा बेटे संतोस ने करीब देर साल पहले किस्त पर बाइक खरीदी थी अभी साथ आथ किस्त भरना बाकी थी उसने पिता से किस्त भरने में मदद मागी तो उन्होंने मना कर दिया वे मदद तो नहीं करते थे लेकिन बाइक जरूर मागते थे गुरुवार साम करीब चार बजे जब पिता ने उससे बाइक मागी तो उसने मना कर दिया बेटे ने कहा जब आप किस्त भरने में मदद नहीं कर रहे हैं तो फिर मैं आपको गाड़ी की चाभी क्यों दूँ इसी बात को लेकर दोनों के बीच इतना विवाद बढ़ा कि पिता ने गुस्से में बेटे का हाथ काट दिया परिचनों का कहना है कि उनके पास करीब पांच एकर जमीन हैं जिस पर दोनों मिलकर खेती करते हैं उसका खेत में चारा काटने के दौरान भी पिता से विवाद हुआ था बूरे रिपोर्ट विराट 24 नियूज तो फिर उसकी सर्वे रिवन सक्थी और उनों सक्थी और उनों सक्थी